लोटस पेग्नेंसी कर में आपका सोगत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे लगू बजरासन करने से सिहत को मिलते हैं ए साथ फाइदे जाने इसका सही तरीका क्या है तो वीडियो सुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा आपने अभी तक चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बेल आइकून की घंटी बजा दें जिससे हमारे आने वली सभी वीडियो सबसे पहले आपको में तोहीं शुरू करते हैं और अपके लिए थोड़ा समय निकालें इस आशन को लिटिल थंडर बोल्ट के नाम से भी जाना जाता है जिसे करने से ना सिर्फ आप सर्देर क्यूप से मजबूत हो सकते हैं बलकि यह आपके स्वास्त पर भी पुजिटिव प्रभाव डाल सकता है तो लगू बजराशन करने के फाइदे पहला लगू बजराशन कोड़ी सेप्स हैमिस्टिंग और एडियों को फैलाता है जिस से सरीर के इन छेत्रों में लचीलापन सुधार करने में मदद मिलती है दूसरा यह आशन रीड की हड़ी के साथ साथ मास्पेशियों को भी मजबूत करता है जिससे बहतर पोश्चर और रीड की हड़ी के स्वास्त को बड़ावा मिलता है दूसरा लगू बजराशन पाचन तंत्र सहीत पेट के अन हिस्सों को उत्तेजित करता है जो पाचन की सुधार करने में ब्लोटिंग अपच जैसी पाचन समस्याओं को कम करने में मदद करता है चौथा लगू बजराशन में पेट को हलके से दबाने में मलत्याग को बढ़ावा मिलता है इससे कबजी की समस्या में भी रहात मिलती है पाजबा लगुपजराशंग का भिहास करने से मन को सांत करने तनाव चिंता को कम करने और मांसिक कल्याण को बढ़ाबा देने के लिए आप कर सकते हैं छटा एपोश्यर पेट के साथ साथ बिलेट फिलो को बढ़ाने में मदद करता है जो बिलेट सर्कुलेशन में मदद करता है और दिल के सौस्त को भेतर रखने का काम करता है महिलाओं को period के दौरान होने वली समस्याओं को काम करने में भी लगो बजराशन काफी जादा फाइदे मन्द है लगो बजराशन कैसे करें लगो बजराशन करने के लिए सबसे पहले अपने घुठनों को एक साथ मिलाते हुए फर्स पर गुट्टे टेक कर खड़े हो जाए अब अपने रीड की हड़ी सीधा रखते हुए अपने हिप्स को अपने यडियों उपर रखें अपने हातों को अपने जांग उपर रखें और इस दोरान हाते लियां नीची की ओर हो इसके बाद घरी नीद से घरी सांस लें और अपने रीड को उपर की ओर लंबा गरने धिरे धिरे सांस सोड़ते हुए पीछे की ओर जुकें अपने हात को अपने हिप्स के पीछे रखकर खुद को सहार दें अपने सरीर को फर्स की ओर निचे ले जाएं फिर आगे बढ़ते हुए अपनी कोनियों को थोड़ा जुकाएं। अब अपने सीनी के उपर की ओर उठाएं और अपने नीचे के आप अपने फीट के बन निचले हिस्से से एक आर्च बनाएं। गेरियों समान लूप से शांस लेते हुए 15-30 सेकंड तक इसी मुद्रा में रहें। आप दिर दिर सीधे बैटनी की इस्तिती में लोट आएं। और अपने घुटनों पर बैट जाएं। इसी तरह इस रेगुलर एक्सरसाइज करें। इस एक्सरसाइज से आपको 100 टका फाइ करें।